नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Apni Traditional Tales में। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ किसान विकास पत्र, जो करेगा आपका पैसा दुगना। कैसे करेगा चलिए जानते हैं। किसान विकास पत्र है क्या? किसान विकास पत्र, आ, कुछ लोग सोचते होंगे कि ओके किसान विकास पत्र कुछ तो पढ़ के ही इसको छोड़ देते होंगे कि यह सिर्फ किसानों के लिए ही है, only farmers can open it. नहीं, ऐसा नहीं है। रुकिए, कोई भी भारतीय नागरिक इसको खुलवा सकता है और ये बहुत ही अच्छी saving scheme है। अभी किसान विकास पत्र है क्या, कौन-कौन इसको खुलवा सकता है, इसके रूल्स क्या हैं, यह सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। इस वीडियो को अंत तक देखिए। और ये तो मैं बता ही चुकी हूँ कि किसानों के अलावा कोई भी भारतीय नागरिक इसको खुलवा सकता है। इसका जस्ट नाम किसान विकास पत्र दिया गया है। यह स्कीम आप किसी भी पोस्ट ऑफिस में खोल सकते हैं, किसी भी बैंक की शाखा में खोल, खोल सकते हैं। इसके ऑनलाइन फॉर्म्स भी आप चेक कर सकते हैं, प्रिंट आउट ले सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं, लेकिन I think यह ऑनलाइन भरा नहीं जाता, आप इसको सबमिट नहीं कर सकते हैं ऑनलाइन। तो उसके लिए आपको अपने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस या फिर अपनी जो भी आपका बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, पीएनबी है, एसबीआई है, उसमें जाकर आप खुलवा सकते हैं। यह स्कीम भारत सरकार द्वारा लाई गई थी ताकि लोग अपना पैसा फ्यूचर के लिए सेव कर सकें। यह एक इतनी अच्छी स्कीम है कि 10 साल में आपका पैसा डबल कर देती है और इसके ऊपर जो ब्याज की दर है वह FD से ज़्यादातर हर अच्छी होती है। जो अगर मान लीजिए FD अगर 5% है तो यह आपको 7% देगा, तो ऑलमोस्ट ज़्यादा ही रहता है इसका। और it depends कि ज़्यादा है ब्याज की दर तो कम समय में आपका पैसा हो जाएगा डबल, कम है ब्याज की दर तो थोड़ा सा ज़्यादा समय लग सकता है आपका पैसा डबल होने में, लेकिन प्लस माइनस करके 10 साल में आपका पैसा डबल हो जाता है। अभी कोई भी भारतीय नागरिक जो 18 वर्ष से ऊपर है वह जॉइंट अकाउंट वह खोल सकता है इसको, और आप जॉइंट अकाउंट भी इसको खोल सकते हैं। आप अपने बच्चे का अकाउंट भी इसमें खोल सकते हैं। आप जो है उसमें किसी को नॉमिनी, अपने जैसे मदर है वो अपने बच्चे का अकाउंट खुला रही है तो खुलवाती है तो father can be nominee also, and then 3 लोग अपना जॉइंट अकाउंट एक साथ इसमें खोल सकते हैं, माता पिता और बच्चा। लेकिन कोई भी एनआरआई इसको नहीं खुलवा सकता। ट्रस्ट इसको खुलवा सकते हैं, लेकिन हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज़ यह नहीं खुलवा सकती।
यह आ, कैसे खोलना है? आप नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस या अपने बैंक की ब्रांच में जाएं, किसान विकास पत्र के बारे में उनसे इंक्वायरी की कीजिए। वह आपको एक फॉर्म देंगे, आपको वो फॉर्म भरना है। बच्चे का अकाउंट खुलवाना है तो आपको बर्थ प्रूफ साथ में लेके जाना पड़ेगा अगर वह माइनर है तो, और अदरवाइज़ आधार कार्ड और बेसिकली आपका आईडी प्रूफ और आपका एड्रेस प्रूफ, यह दो चीज़ें आपके साथ होनी चाहिए विद द फॉर्म। और इसका जो अमाउंट है, मिनिमम जो अमाउंट है, कम से कम एक हज़ार रुपये का आपको यह खुलवाना पड़ता है। एक हज़ार रुपये प्लस आपके डॉक्यूमेंट्स, यह सब लेके अभी डिपेंड्स अपॉन के चेक से पैसा पैसा आप फर्स्ट उसमें देते हैं या फिर कैश से या कैसे, लेकिन इसमें पैसा एक ही बार जमा होता है। It's not like PPF या फिर सुकन्या समृद्धि कि आप हर महीने या फिर हर साल इसमें पैसा जमा करें। एक बार में ही किसान विकास पत्र में आप पैसा लगाकर भूल जाइए और दस साल बाद आपका पैसा डबल। इसके फ़ायदे जैसे कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ, आपका पैसा किसान विकास पत्र में डबल हो जाता है दस साल में। यह बहुत ही सुरक्षित है, इसमें ऐसा नहीं है कि आपका पैसा डूब जाएगा, आपको नहीं मिलेगा। It is with the government of India जो लॉन्ग टर्म अपनी मैं इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम्स में यह पैसा लगाती हैं और आप इसीलिए आपको इसका रिटर्न भी अच्छा मिलता है। और नॉर्मल FD से हमेशा इसका इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होता है। अभी जैसे banks का जो इंटरेस्ट है that is four point five percent, four point eight five percent ऐसे रहता है। अभी इसकी जो ब्याज दर है presently that is six point nine percent, लेकिन एक समय ऐसा भी था दो तीन साल पहले जब यह seven point eight percent, eight percent, nine percent ऐसे भी देता था। डिपेंड्स अपॉन हमारी इकॉनमी कैसे कर रही है। अगर अच्छा है, फ्लरिशिंग इकॉनमी है अभी, तो अच्छी rate of interest आपको मिलेंगी। इस कोविड के समय में है इसलिए इसका इंटरेस्ट रेट भी अभी थोड़ा सा डाउन है इसमें। लेकिन आप ड्रॉबैक यह है कि आप एटी सी के अंतर्गत आप टैक्स क्लेम नहीं कर सकते हैं। आपका हर साल इसमें टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स नहीं कटेगा। आपको 10 साल के बाद जो इनकम मिलेगी उसी के ऊपर भी आ, ऐसा नहीं है कि आपको आ, इसमें जो भी टैक्स लगेगा वह अदर सोर्स ऑफ इनकम के हेड के अंडर जो आता है उस वो वाला टैक्स लगता है इसमें, which is like income tax जो भी होगा आपका, अगर इतनी आपकी इनकम बनती है टैक्सेबल, देन मिनिमम जो आपका अमाउंट है वह है वन थाउजेंड रुपीज़ आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम के लिए कोई लिमिट नहीं है, यानी कि आप हज़ार रुपये से खोल सकते हैं, पाँच हज़ार से, फिर दस हज़ार से, पंद्रह हज़ार से, बीस हज़ार से, लाइक that. और यह है एक सौ चौबीस महीने में ऑलमोस्ट आपका पैसा डबल कर देता है, which is around ten years plus two three months. पचास हज़ार से ऊपर का आपको अगर पैसा किसान विकास पत्र में डालना है तो आपको आप, आपका पैन कार्ड देना होगा साथ में। अगर आपको दस लाख बीस लाख ऐसे डालना है तो आपको अपना इनकम प्रूफ भी देना होगा। आप बिजनेसमैन हैं या फिर आप जॉब करते हैं, बेसिकली आपने यह इनकम कैसे अर्न की है उसका प्रूफ।
कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं और इसके बारे में आपको बताना चाहूँगी एट the end. एक तो इसमें टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, यानी कि हर साल आपको टैक्स नहीं कटेगा। पैसा इसमें आपको एक बार ही जमा करना है, जैसे कि हम पीपीएफ में हर साल या हर महीने जिस हिसाब से आपको करना है वैसे करते हैं पंद्रह साल के लिए, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। आप एक बार जितना भी आपको खुलवाना है, एक लाख का है या फिर दो लाख का है या फिर पचास हज़ार का है, आप उतना पैसा इसमें डालिए और दस साल के बाद आपका पैसा डबल इसमें, मैच्योरिटी पे बेसिकली आपका पैसा इसमें डबल हो जाता है। तीस महीने तक का लॉक इन समय होता है, आप अपना पैसा बिल्कुल भी नहीं इसमें से निकाल सकते। आप अगर किसी और व्यक्ति के नाम पर किसान विकास पत्र ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो वह भी हो सकता है। अगर आपको कोई लोन लेना है और लोन के लिए आप बैंक में अपना यह किसान विकास पत्र का डॉक्यूमेंट रख सकते हैं जिसके ऊपर आपको लोन मिल सकता है। फिर भगवान ना करे एनीवेज किसी की अगर मृत्यु हो जाए तो नॉमिनी को यह पैसा मिल जाता है और जो भी आपको रिटर्न मिलेंगे वह बहुत ही सुरक्षित हैं, बहुत ही अच्छे हैं रिटर्न्स आपको मिलते हैं। तो it is a very good and safe scheme, आप आसानी से इसके ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं और अपना पैसा इसमें डाल सकते हैं। आ, मैंने कुछ एक वीडियोस पीछे बनाए हैं पीपीएफ के बारे में, सुकन्या समृद्धि के बारे में, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के बारे में। अगर मैं रेटिंग कर करूं तो मैं पीपीएफ को नंबर वन पे रखूँगी, नंबर टू पे मैं दोनों स्कीम एनएससी एंड सुकन्या समृद्धि को रखूँगी और नंबर थ्री पे मैं रखूँगी नेशनल इसको किसान विकास पत्र को। वैसे सारी स्कीम्स के अपने अपने बेनिफिट्स हैं, आपको अपने हिसाब से आपके लिए जो भी सूटेबल लगे आप उसमें अपना पैसा डाल सकते हैं और ये सारी स्कीम्स बहुत ही अच्छी हैं। अभी एक मैं यहाँ पे आपको छोटी सी चीज़ बताना चाहूँगी, रूल ऑफ सेवेंटी टू। आप सेवेंटी टू ऊपर रखिए और जैसे हम सेवेंटी टू को आप डिवाइड कर दीजिए जो भी प्रेजेंट rate of interest चल रहा है आपका, अगर दस है, सेवेंटी टू को दस से डिवाइड करेंगे तो सेवन पॉइंट टू, यानी कि आपके सात साल दो महीने में आपका पैसा डबल हो जाएगा। अब सेवेंटी टू को अगर मैं छः से डिवाइड करूँ, मान लो कि छः परसेंट है rate of interest, तो बारह साल में आपका पैसा डबल होगा। तो ये एक छोटी सी टिप है जिसमें आप जान सकते हैं कि आपका पैसा कितने समय में डबल होगा, कितना समय लगेगा उसको। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए and please subscribe our channel. And इसी तरह के और वीडियोस प्राप्त करने के लिए, अपने धर्म से जुड़ी, अपने त्योहारों से जुड़े वीडियो प्राप्त करने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब our channel. बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ यहाँ तक बने रहने के लिए। Thank you so much.